अगर दिल में कुछ कर गुजरने का जुनूर हो तो फिर उसके लिए संसाधन मायने नहीं रखते बस एक चीज मायने रखती है कि आप अपने मकसद को पाने के लिए कितने कलमठ और सिद्धी है दरसल नीट यानि की राज़्ट्रिय पात्रिता सहे प्रवेश परिक्षा के डिजर्ट ने इस कथन को एक दम सही साबद कर दिया है दिल्ली सरकार हमेशा सरकारी स्कूलों में हो रही पढ़ाई की बढ़ाई कर दी रहती है लेकिन अब ये काफी हद तक साबद भी हो गया है कि पढ़ाई वाकई उच्कोटी की हो रही है नीट परिक्षा में दिल्ली के तक्रीबर 500 बच्चों ने सफलता हासर करके हर किसी को हैरान कर दिया है वही पास हुए चातरों में से 51 बच्चे तो एक ही स्कूल के है वही सफलता पर खुशी जाहर करते हुए दिल्ली के सीम अरवंद केजरिवाल ने बोला है कि इस तरह की काम्यावी की कुछ समय पहले तक कलपना भी नहीं की जा सकती थी लेकिन अब दिल्ली के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे सफलता का नया इतिहास लिख रहे हैं सीम के जिवाल ने बच्चों और उनके मातापता को बढ़ाई देते हुए शिक्षपो का भी अभार व्यप्त किया है इसके ही साथ ही दिल्ली के उपमुख्य मंत्री मनेश सोधिया ने भी सफल हुए छात्रों को बढ़ाई दी है खेर इस तरह के सफलता ने साबित कर दिया है कि समाच को अगर बहतर दिशा दिखानी पढ़ाई का लेवल सबसे पहले बहतर करना पड़ेगा आज पूरे देश को ऐसे शुक्षा विवस्था कि जरूरत है ताकि सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे भी डॉक्टर और इंजीरियर बन सके